से RIMS में इलाज के लिए भर्ती लालू यादव से आज मुलाकात का दिन है और इस मुलाकात में आज लालू यादव से तीन लोगों की मुलाकात हुई। वहीं बंधु तिर्की, आलमगीर आलम और हेमंत सोरेन लालू यादव से मुलाकात करने पहुंचे। RIMS में इलाज के लिए भर्ती लालू प्रसाद यादव से आज मुलाकात का दिन और आज लालू यादव से तीन लोगों ने मुलाकात की, तीन लोगों को मुलाकात की अनुमति मिली थी। लालू से मिले तो नेता प्रतिपक्ष हेमंत सोरेन, कांग्रेस विधायक दल के नेता आलमगीर आलम और जेवीएम नेता बंधु तिर्की RIMS पहुंचे। तीनों वरिष्ठ नेताओं ने राजद सुप्रीमो से मुलाकात की और उनकी स्वास्थ्य का हाल जाना। नेताओं ने RIMS के सुपर स्पेशलिटी अस्पताल में सुरक्षा की व्यवस्था पर सवाल उठाया। नेता प्रतिपक्ष ने बताया, लालू से बात कर उन्हें प्रदेश में होने वाले दो उपचुनाव पर गठबंधन के तहत विपक्ष के चुनाव में उतरने की जानकारी दी। बंधु तिर्की ने इन दो उपचुनाव को 2019 का सेमीफाइनल बताया। इलाज चल रहा है। वहीं उन्होंने प्रदेश में होने वाले दो उपचुनाव पर कहा कि विपक्ष एकजुट होकर चुनाव में उतरेगा। वहीं आलमगीर आलम और बंधु तिर्की ने भी कहा कि चुनाव गठबंधन के तहत ही होगा। वहीं लालू प्रसाद की सेहत को लेकर तीनों नेता चिंतित दिखे।
अभी भी स्वास्थ्य इनका अच्छा नहीं है, लेकिन सरकार द्वारा उपलब्ध स्वास्थ्य सेवा के तहत जो इलाज चल रहा है, अगर इससे सुधार नहीं होता है तो सरकार को इस विषय पर गंभीरता से चिंतन करना चाहिए। इनके बहुत सारे शरीर में समस्याएं हैं और इनको बेहतर इलाज के लिए बेहतर जगह पर ही रखा जाना चाहिए। अब सरकार किस मंशा से उनको यहाँ रखी है, ये तो सरकार ही बता सकती है, लेकिन पूरी घटनाक्रम को पूरा देश देख रहा है।
लालू जी से मुलाकात करने के लिए आए थे, उनके स्वास्थ्य के बारे में पूछने के लिए आए थे। जैसे कि आप लोगों को पता है कि RIMS से ही उसको रिफर कर दिया गया था एम्स में।
और एम्स में लिखा है कि 16 बीमारी है अभी और इनका इलाज चलना चाहिए। तो हमको लगता है कि सरकार के माने जो कदम है, दुर्भाग्यजनक कदम है। कहीं बेहतर इलाज के लिए बेहतर जगह भेजा जाता है, लेकिन बेहतर जगह नहीं भेजकर एम्स से रिफर कर दिया RIMS से। और जहाँ तक उनका मंत्र नहीं, वो कहते सब मिलजुल कर आने वाले समय में चुनाव आप लोग लड़िए, बस इतना ही बात है।
इतने इतने पुलिस बल को यहाँ पर तैनात करा करके एक तरह से समझ लीजिए कि डिमोरलाइज करना और एक तरह से डिमोरलाइज करने के जैसा ही है।
लालू जी निराश हैं ये सब देखकर।
नहीं नहीं, वो निराश नहीं है, वो तो बहुत जीवट आदमी है। निराश हम लोग जैसे लोग, जैसे अभी हम लोग देख करके ही लगता है, आप भी खुद आप साधारण अगर सोच, सोचते होंगे कि इसकी क्या ज़रूरत थी। और आने वाले दिन में अगर किसी यहाँ पर ऐसे भी इसको इसको बेहतर इलाज करने के लिए इसको भेज, अगर मान लिया उसका इलाज करना था, एम्स में इलाज हो रहा था, इसको अगर वहाँ से ठीक नहीं तो बेहतर इलाज के दूसरे बड़े जगह भेजना चाहिए।
और इसी खबर पर ज्यादा जानकारी के साथ जुड़ गए हमारे संपादक साधना न्यूज बिहार झारखंड कुंदन कृतज्ञ हमारे साथ रांची से सीधे। कुंदन जी, भले ही लालू प्रसाद यादव एम्स से RIMS शिफ्ट हो गए, लेकिन कहीं ना कहीं कहते हैं ना, एक राजनीति में ऐसा चेहरा बन चुके हैं लालू प्रसाद यादव, एक ऐसा ओहरा है उनका कि राजनीति उनसे दूर कहीं नहीं हो सकती, चाहे वो किसी भी जगह पर हो। और एक बार फिर से RIMS में है, बावजूद उसके आज भी सब मिलने को परेशान है। मिलकर आज की जो मुलाकात हुई है उसके क्या कुछ सियासी मायने हैं कुंदन जी?
देखिए खुशबू, होनी को अनहोनी कर दे, अनहोनी को होनी। ये अमर अकबर एंथोनी की जो तिकड़ी है आज जब पहुँची है शहंशाह लालू यादव से मिलने, तो इसके बहुत बड़े राजनीतिक मायने आप निकाल सकती हैं, क्योंकि शहंशाह वह शख्सियत है जो जहाँ से शुरू हो खड़ा होता है लाइन वहीं से शुरू होती है। आप उसे एम्स में रखें, RIMS में रखें या होटवार में रख दें, आप जहाँ कहीं भी रखें लाइन वहीं से शुरू होगी। और उसी शहंशाह से, राजनीति के शहंशाह से मिलने आज अमर अकबर और एंथोनी पहुँचे थे, हेमंत सोरेन, आलमगीर आलम और बंधु तिर्की। और इन तीनों लोगों को के लालू प्रसाद यादव के पास पहुँचने का आप सीधा-सीधा मतलब लगा लीजिए, झारखंड में विपक्षी एकता की नींव पुख्ता हो चुकी है और मौजूदा गोमिया और सिल्ली उपचुनाव में अब तमाम पार्टियाँ हैं एक फ्रंट पर आकर चुनाव लड़ेंगी और शायद सत्ता पक्ष के लिए यह बेचैनी का सबसे बड़ा कारण बन चुका है। और तीनों व्यक्ति, हेमंत सोरेन झारखंड मुक्ति मोर्चा के कार्यकारी अध्यक्ष हैं, इसके अलावा बंधु तिर्की जो प्रतिनिधित्व कर रहे थे झारखंड विकास मोर्चा का, और आलमगीर आलम विधायक दल के नेता हैं कांग्रेस के। ये तीनों शख्सियतों का वहां पहुंचना झारखंड के लिए आने वाली राजनीति के लिए बहुत बड़ा इशारा है। और यह जब इशारा हो चुका है तो आने वाला जो समर होगा, इस समर का इतिहास भी आगे लिखा जाएगा और जब इतिहास लिखा जाएगा तब उस इतिहास के पन्नों में दर्ज होगी झारखंड मुक्ति मोर्चा और हेमंत सोरेन के नेतृत्व में 2019 के चुनाव की कहानी। खुशबू।
जी बिल्कुल। और कुंदन जी, जिस प्रकार से आज तीनों नेता हेमंत सोरेन, आलमगीर आलम और बंधु तिर्की एक साथ मिलने के लिए पहुंचे हैं, कहीं ना कहीं झारखंड में सियासत के अलग ही रंग देखने को मिल रहे हैं और कहीं ना कहीं लालू प्रसाद यादव के इर्द गिर्द चीजें हो रही हैं। आने वाले दिनों में एक मजबूत महागठबंधन दिख रहा है। वहीं दूसरी तरफ बात करें सत्ता पक्ष की तो वो टूटता हुआ नजर आ रहा है, लेकिन विपक्ष अपने आप को समेटने में कह सकते हैं अभी कामयाब दिख रहा है।
देखिए खुशबू, अगर सत्ता पक्ष की बात कर लें तो मुख्यमंत्री दिल्ली से रांची के लिए प्रस्थान कर चुके थे। थोड़ी देर पहले वह पहुंचे हैं रांची और यहां से खूंटी के लिए रवाना हो गए हैं। उसके बाद तीन बजे से आज कैबिनेट की बैठक है। कैबिनेट की बैठक समाप्त करके मुख्यमंत्री पहुंचेंगे भाजपा के प्रदेश कार्यालय और यहां पर चुनाव समिति की बैठक के बाद इसे संसदीय समिति के पास भेजा जाएगा और संसदीय समिति आज देर शाम तक हो सकता है भाजपा के गोमिया उम्मीदवार का नाम तय कर दे, उसे और उसकी औपचारिक घोषणा कर दे। हालांकि भाजपा सूत्रों के हवाले से जो खबरें आ रही हैं, खुशबू आपको बता दें कि आजसू के साथ, आजसू ने जो दोनों सीटों पर अपनी उम्मीदवारों की घोषणा कर दी है, तो भारतीय जनता पार्टी सिल्ली सीट पर किसी उम्मीदवार को नहीं उतारेगी और गोमिया सीट पर माधव लाल सिंह भाजपा के उम्मीदवार होंगे, जो सूत्रों के हवाले से हमारे पास खबरें आ रही हैं। अब अगर माधवलाल सिंह वहां से उम्मीदवार बनाए जाते हैं तो आप यह मान लें कि बड़े भाई और छोटे भाई के बीच में वह सीमेंट की मजबूत दीवार की नींव खड़ी हो गई है और इस दीवार को तोड़ना अब आने वाले समय में थोड़ा सा मुमकिन दिखाई नहीं देता है। और जब दीवार टूटेगी नहीं तो आने वाले चुनाव में विपक्षी एकता जब सर चढ़कर बोलेगा तो हो सकता है राजनीतिक परिदृश्य बिल्कुल बदल जाए झारखंड के। खुशबू।
जी बिल्कुल कुंदन जी, और एक बात जानने वाली ये भी है कि लालू प्रसाद यादव एम्स से ऐसे वक्त में RIMS आए हैं, ये संयोग कहें या किस प्रकार से इस बात को लें, लालू प्रसाद यादव ऐसे वक्त में आए हैं जबकि गठबंधन में सब कुछ सही नहीं चल रहा था, कहीं बाबूलाल मरांडी मानते हुए नहीं दिख रहे थे तो कहीं कांग्रेस अपना राग अलाप रही थी नगर निकाय चुनाव में थोड़ा अच्छा प्रदर्शन करने के बाद, तो गठबंधन में कहीं ना कहीं दरार सी दिख रही थी। लेकिन जब से लालू प्रसाद यादव आए हैं उसके बाद जिस प्रकार से गठबंधन का ये रवैया है, कहीं ना कहीं काफी ऐन मौके पर लालू प्रसाद यादव की एंट्री हुई है इस वक्त RIMS में।
खुशबू, मैंने आपको पहले बताया कि लालू प्रसाद यादव राजनीतिक के ऐसे शहंशाह हैं जो जहां खड़े होते हैं लाइन वहीं से शुरू हो जाती है। लालू प्रसाद यादव वापस रांची पहुंचे हैं और कल जो देर शाम हेमंत सोरेन के आवास पर तमाम विपक्षी दलों की बैठक हो रही थी, उस बैठक के विजुअल्स को जरा आप देख लें। उसमें भोला प्रसाद यादव बहादुरपुर दरभंगा के विधायक हैं राजद से और लालू प्रसाद यादव के प्रॉक्सी हैं आज की तारीख में अगर कह लें। भोला यादव जो कह रहे हैं आप मानकर चलें कि वह लालू प्रसाद यादव का स्टेटमेंट है और भोला यादव ने जिस बात के लिए हाँ कह दिया या जो उन्होंने कह दिया वह लालू प्रसाद यादव की बात मानी जा रही है, क्योंकि साये की तरह लालू प्रसाद यादव के साथ अगर कोई आज व्यक्ति खड़ा है तो वह भोला यादव हैं। और ऐसे में भोला यादव के उस बैठक में मौजूदगी हेमंत सोरेन के बिल्कुल बगल दाहिनी तरफ आप देख लें, बहुत बड़ी यह बात थी। और यह जो राजनीतिक विश्लेषकों की माने तो इस जो यह दृश्य था कि एक तरफ आलमगीर आलम कांग्रेस के विधायक दल के नेता बैठे हैं और दूसरी तरफ भोला यादव बैठे हैं। भोला यादव का झारखंड की राजनीति से कोई लेना देना नहीं है, लेकिन मैंने आपको बताया कि भोला यादव अभी प्रॉक्सी हैं लालू प्रसाद यादव के। वहां पर अगर वह बैठे थे तो आप यह मान सकती हैं कि वहां पर लालू प्रसाद यादव खुद बैठे हुए थे। और जिस तरीके से तमाम विपक्षी दलों की कल बैठक हुई है वह कहीं ना कहीं आने वाले समय में एक बहुत बड़े पॉलिटिकल चेंज की तरफ इशारा कर रहा है और शायद पूरे देश में झारखंड से यह विपक्षी एकता की जो शुरुआत की कवायद है वह झारखंड से निकलकर दिल, नई दिल्ली तक पहुंचने वाली है। और यही वजह है कि लालू प्रसाद यादव को ज़बरदस्ती दिल्ली से ठेल कर रांची भेज दिया गया और रांची में भी यह व्यक्ति शांत नहीं बैठा है, इसने यहाँ भी आकर वही गुल खिला दिया जो सत्ता पक्ष कभी चाहता नहीं है। खुशबू।
जी बिल्कुल कुंदन जी, एक प्रकार से ये मान लें कि जिस प्रकार से सत्ता पक्ष काफी परेशान नजर आ रहा है, गठबंधन अपने आप को मजबूत करता दिख रहा है और आज की इस मुलाकात ने यह तय कर दिया है कि गठबंधन का भविष्य फिलहाल तो सही लग रहा है, लेकिन सत्ता पक्ष के लिए एक परेशानी का सबब है जिस प्रकार से लालू प्रसाद यादव से तीनों नेताओं की मुलाकात हुई है।
बिल्कुल, ये मुलाकात तो बस एक बहाना है खुशबू। दरअसल आने वाले समय में लालू प्रसाद यादव के दिशा निर्देश काम करेंगे इस विपक्षी एकता में, और लालू प्रसाद यादव जिस तरीके का दिशा निर्देश देंगे हेमंत सोरेन उससे एक इंच दाएं या बाएं जाकर काम नहीं करेंगे, क्योंकि हेमंत सोरेन इस बात के बहुत शुक्रगुजार हैं लालू प्रसाद यादव के कि उन्होंने विपक्षी एकता की आधार रखी है। और जिस तरीके से हेमंत सोरेन गाहे बेगाहे हर अपने निर्णयों में लालू प्रसाद यादव की सहमति ले रहे हैं। मैं आपको बता दूं कि आज की तारीख में हेमंत सोरेन दिशोम गुरु शिबू सोरेन से उतनी सलाह मशवरा नहीं कर रहे हैं जितना वह लालू प्रसाद यादव से कर रहे हैं। और शायद यही वजह है कि कल की मीट मुलाकात के बाद, कल जो विपक्षी एकता की विपक्ष के तमाम दलों की मीटिंग थी, बैठक थी हेमंत सोरेन के आवास पर, उसके बाद आज यह तीनों अमर अकबर एंथोनी जो जब पहुंचे हैं लालू प्रसाद यादव से मिलने, तो कुशल क्षेम पूछना तो एक बहाना मात्र था। दरअसल आने वाले समय में किस तरीके से तमाम कवायदें की जाएंगी, किस तरीके से गोमिया और सिल्ली में जीत तय की जाएगी, इसके बारे में दिशा निर्देश ये लोग लेने पहुंचे थे। क्योंकि 10 तारीख तक नामांकन होना है, जाहिर सी बात है उम्मीदवारी पर चर्चा हुई होगी। और जो हमारे पास सूत्रों से खबर आ रही है कि सिल्ली सीट पर अमित महतो की पत्नी सीमा देवी उम्मीदवार होंगी झारखंड मुक्ति मोर्चा से, और गोमिया सीट पर योगेंद्र महतो की भी पत्नी उम्मीदवार होंगी। तो इससे लिहाजा बहुत बड़ी यह घटना है अपने आप में। और आपको दूसरी बात बता दें कि यह केवल इस चुनाव को लेकर ही यह कवायद नहीं हो रही है। लालू प्रसाद यादव कुछ ऐसी न्यू आधारशिला रख रहे हैं जो आने वाले 2019 के लोकसभा के साथ साथ विधानसभा चुनाव में विपक्षी एकता को और मजबूत करेगा। खुशबू।
जी, बहुत बहुत धन्यवाद कुंदन जी इन तमाम जानकारियों के लिए। तो निश्चित तौर पर इस मुलाकात के सियासी मायने काफी अहम है।